गुरुत्वाकर्षन भाग एक गुरुत्वाकर्षन का परिचय इस वीडियो में हम गुरुत्वाकर्षन बल यानि ग्रैविटेशनल फोर्स और अभीकेंद्र बल यानि सेंट्रिपिटल फोर्स के बारे में जानेंगे हमारी आकाश गंगा में ग्रह सूर्य के चारो और कक्षाओं में परिक्रमा करते हैं हम ये भी जानते हैं कि चंद्रमा भी प्रित्वी के चारो और गुंता है याद करो सर आईजैक न्यूटन जिनोंने प्रसिद्ध गती का नियम बताया था ऐसा कहा जाता है कि 1665 में उन्हें गुरुत्वा आकर्षन यानी ग्रैविटियेशन का खयाल तब आया जब उनके सिर पर एक सेब गिरा यहां प्रित्वी की ओर आकर्षित होने वाली कुछ वस्तूओं के उधारन है बारिश हमेशा प्रित्वी की ओर गिरती है हम देखते हैं कि जैसे ही फुटबॉल जमीन से उपर जाती है वैसे ही ये प्रित्वी पर वापस आकर गिर जाती है पेड की डाली से टूपता हुआ एक सेब जमीन पर गिरता है इसलिए हम ये कह सकते हैं कि बारिश, फुटबॉल और सेब प्रित्वी की ओर आकरशित होते है लेकिन क्या वस्तूओं भी प्रित्वी को आकरशित करती है अगर हां तो हम प्रित्वी को सेब की ओर आकरशित होते हुए क्यों नहीं देख पाते ऐसा इसलिए क्योंकि गती के दुवितिय नियंख से तुरन किसी वस्तु के द्रव्यमान के वियूत्तरकमाण पाती होता है पृत्वी की तुलना में सेव का द्रव्यमान नगन्य है इसलिए दोनों एक दूसरे को समान बल से आकरशित करने के बावजूद प्रिथवी का त्वरन सेव से बहुत कम होता है और यही वज़ा है कि हम प्रिथवी को चंद्रमा की ओर जाते हुए नहीं देखते न्यूटन ने बताया कि सूर्य सभी ग्रहों को आकरशित करता है और यही कारण है कि वे सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर चकर लगाते हैं न्यूटन ने ये निशकर्ष निकाला कि ब्रह्मान के सभी पिंड एक दूसरे को आकरशित करते हैं ये बल गुरुत्वाकर्षन बल है, जिससे सभी पिंड एक दूसरे की ओर आकर्षित होने लगते हैं गुरुत्वाकर्षन बल के कारण ही चंद्रमा प्रिथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है वस्तुएं पृत्वी की सधह पर गिरती हैं और ग्रह सूर्य के चारों और चक्कर लगाते हैं अब हम अभी केंदर बल को समझने की कोशिश करते हैं इसे समझने के लिए हम एक क्रिया कलाप करते हैं एक धागे का टुकडा लो और इसके एक किनारे पर एक छोटा पत्थर बांद लो इसके दूसरे सीरे को पकड़ो और इसे शैतीज वृत में गुमाओ पत्थर की गती को ध्यान से देखो अब इस धागे को छोड़ दो लेकिन पहले देख लेना की कोई तुम्हारे आसपास खड़ाना हो तुम्हें कै लगता है? क्या होगा जब तुम धागे को छोड़ोगे? अब समझते हैं कि क्या हुआ? धागा छोड़ने से पहले पत्थर एक वृताकार पत पर एक निश्चित चाल से घूमता है और हर बिंदू पर पत्थर अपनी दिशा बदलता है पत्थर की दिशा में परिवर्तन का कारण इसका वेग है वो बल जो इसके त्वरन को बनाय रखता है और जो पत्थर को वृताकार पत पर गतिशिल बनाय रखता है वो बल केंदर की ओड लगता है ये परिणामी बल जो वस्तू के वृताकार पत में गतिशिल रखता है तथा वस्तु के घुर्णन के केंद्र की ओर लगता है ये बल अभी केंद्र बल कहलाता है। यदि कोई अभी केंद्र बल ना हो तो पत्थर गुरुत्ताकार पत्थ पर स्पर्श रेखा बनाते हुए सीधी रेखा में उड़ने लगेगा। प्रिथ्वी के चारों और चंद्रमा का चक्कर लगाना भी अभी केंद्र बल के उधार्णों में से एक है। प्रिथ्वी के गुरुत्वाकर्शन से मिलने वाले अभी केंद्र बल के कारण चंद्रमा प्रिथ्वी के चारों और परिक्रमा करता है। यदि अभीकेंद्र बल ना हो तो चंद्रमा एक समान घती से सरल रेखिय पत पर चलता रहेगा बाई बाई चांद इस वीडियो में हमने गुरुत्वाकर्शन बल यानि ग्रैविटेशनल फोर्स और अभीकेंद्र बल यानि सेंट्रिपिटल फोर्स के बारे में जाना अगले वीडियो में हम गुरुत्वाकर्शन के सारवात्रिक नियम के बारे में जानेंगे